Hi everyone, welcome back to my channel. My name is Neeru Kamboj and आज मैंने ये आईज़ लुक क्रिएट किया है जो कि Cut Crease और ग्लिटरी आई मेकअप लुक है। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी और अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अगर आपने चैनल subscribe नहीं किया है तो चैनल subscribe ज़रूर करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं मेरे फ्यूचर नोटिफिकेशंस के लिए। सो, ये लुक मैंने कैसे क्रिएट किया है इस वीडियो को शुरू से लेके लास्ट तक देखिए। So let's get started. So सबसे पहले मैंने Mifuduo का ये पैलेट यूज़ किया है और ट्रांजिशन शेड के लिए मैंने ये ऑरेंज जो कि लाइट ऑरेंज शेड है वो मैंने पिक किया है इस फ्लफ़ी ब्रश की हेल्प से जो कि रियल टेक्निक का फ्लफ़ी ब्रश है। और मैंने सैलो टेप का यूज़ किया है, इससे जो मेरे एजेस हैं वो बहुत शार्प और क्लियर आएंगे और बिगिनर्स के लिए बहुत ये हेल्पफुल है। अगर आप सैलो टेप का यूज़ करें तो बहुत शार्प लुक आएगा। और आपको अच्छे से ब्लेंड करना है क्योंकि ब्लेंड इज़ द की। और उसके बाद में ये डार्क ऑरेंज शेड इस ब्रश की हेल्प से थोड़ा अपना जो, जो क्रीज लाइन है उसको और ज़्यादा डिफाइन कर रही हूँ और आउटर में से लेकर इनर तक आपको ऐसे ब्लेंड करना है। और जो आपकी ब्राउ बोन है उससे नीचे आपको, उससे ऊपर आपको नहीं जाना है। जस्ट you can see ऐसे आपको ब्रश को अप्लाई करना है और ये अच्छे से ब्लेंड हो चुका है। Then इसके बाद और इसके बाद मैं ये वॉयलेट शेड का यूज़ करूँगी और जो मैं ब्रश यूज़ कर रही हूँ ये BH cosmetics का एट नंबर ब्रश है और इससे मैं अपने आउटर को डिफ़ाइन करूँगी और अच्छे से ब्लेंड मैं कर रही हूँ अपने आउटर को थोड़ा डार्कन करने के लिए, क्योंकि आउटर में ऑलवेज डार्क कलर्स का ही यूज़ होता है। और आप चाहें तो इस कलर में आप मिक्स कर सकते हैं ब्लैक कलर, लेकिन मैं यहाँ जस्ट मैं ये वॉयलेट जो शेड है इसका ही यूज़ कर रही हूँ। और इसके बाद मैं राउंड ब्रश की हेल्प से अपनी क्रीज़ को कट करूँगी और जस्ट हाफ मैं यहाँ पर क्रीज़ को कट करूँगी और उसके बाद मैं अपनी फिंगर के साथ ब्लर करूँगी, थोड़ा डिफ्यूज़ करूँगी और दोबारा से उसी ब्रश की हेल्प से मैं वो शेड ले रही हूँ थोड़ा और ज़्यादा बोल्ड लुक के लिए। एंड जो मैंने क्रीज़ को कट किया था उसे मैं वाइट शेड के साथ हाइड करूँगी, एक तरह से सेट करूँगी ताकि जो इसके बाद में कलर लूँगी वो हाईलाइट हो। एंड then इसके बाद मैं ये वॉयलेट जो कि लाइट वॉयलेट शेड है और अपने इनर कॉर्नर्स को मैं इस ब्रश की हेल्प से इनर कॉर्नर्स में मैं इसको पैट करूँगी। और जहाँ तक मैंने क्रीज़ को कट किया है जस्ट वहाँ मैं इस ब्रश की जो टिप है उसकी हेल्प से डिफ़ाइन करूँगी ताकि क्रीज़ लाइन अच्छे से डिफाइन हो जाए। और आपको जस्ट कलर पैट करना है और थोड़ा सा ब्लेंड करना है। एंड then इसके बाद मैं ये ग्रीन जो शेड है सेम ब्रश की हेल्प से पहले आपको ब्रश क्लीन करना है, उसके बाद आपको कलर पिक करना है। और मिडल में मैं इस कलर को पैट करूँगी उस ही सेम ब्रश की हेल्प से। और इसके बाद मैं सेम पैलेट में से ये ग्रीन जो ग्लिटर्स हैं और जो ग्रीन शेड मैंने अप्लाई किया था उसके ऊपर मैं इसे पैड करूँ। जहाँ मैं लाइनर अप्लाई करूँगी वहाँ मैं इसे अप्लाई नहीं करूँगी क्योंकि लाइनर आपका अच्छे से अप्लाई नहीं होगा, इसलिए आपको पहले पहले आपको ग्लिटर्स अगर लगाना है तो आपको जो आपकी लैश लाइन है वहाँ तक नहीं लगाना है। और इसके बाद मैं लाइनर अप्लाई कर रही हूँ जो कि स्केच लाइनर है, और आप चाहें तो कोई भी लाइनर अप्लाई कर सकते हो और जेल लाइनर भी आप अप्लाई कर सकते हो या फिर लिक्विड जो लाइनर होता है वो भी आप अप्लाई कर सकते हो यहाँ पर। एंड then उसके बाद मैं अपनी लोअर लैश लाइन को डिफ़ाइन करूँगी इस ब्रश की हेल्प से, और आप चाहें तो दूसरा कोई फ्लैट ब्रश भी यूज़ कर सकते हो। एंड ये थोड़ा फ्लफ़ी है और अच्छे से ब्लेंड कर पाएगा इसलिए मैं इसे यूज़ कर रही हूँ। Then उसके बाद मैं ब्लैक शेड के ब्लैक शेड को अप्लाई कर रही हूँ इस एंगुलर ब्रश की हेल्प से, और साथ के साथ मैं इसे ब्लेंड भी कर रही हूँ। अपने इनर से लेकर आउटर तक मैं इसे अप्लाई करूँगी। और इसके बाद मैं अपना जो डक टीयर डक है मैं उसे थोड़ा इस लाइनर की हेल्प से थोड़ा सा निकालूंगी क्योंकि मेरी आईज़ का गैप इतना ज़्यादा नहीं है, इसलिए मैं टीयर डक को थोड़ा ही शार्प करूँगी। एंड उसके बाद मैं जेल eyeliner की हेल्प से अपनी लोअर लैश लाइन को एज अ काजल अप्लाई कर रही हूँ। और उसके बाद मैं अपनी लैश लाइन को कर्ल कर रही हूँ और mascara अप्लाई कर रही हूँ। और जो मैंने mascara अप्लाई किया है वो है एक्स्ट्रा मी का, जो कि एसेंस का mascara है और बहुत अच्छा वॉल्यूम इसका है। और अपनी ब्राउ बोन को मैं हाइलाइटर की हेल्प से हाईलाइट कर रही हूँ। और आप कोई भी शिमरी क्रीम या वाइट कलर की जो शिमर आई शेडो है उससे भी आप डिफाइन कर सकते हो अपने ब्राउ बोन को और अपने इनर कॉर्नर को। एंड मैंने eyelashes off camera apply की है और ये hudabeauty की आई लैशेज़ हैं। And here is the final look. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें और कमेंट ज़रूर करें अगर अच्छी लगी है, और चैनल को subscribe करें। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care.